अस्सलाम वालेकुम वराह्मतुलाहीं बरकातों दिल्ली में रायट्स चल रहे हैं और मैं हमारी गवर्मेंट से रायटर्स से और सारे के सारे सेंसिबिल कंसर्ण लोगों से कपील करना चाहता हूँ हम सब के सब जानते हैं कि जब riots चलते हैं तो country की economy पे एक असर पड़ता है क्या आपको पता है कितना असर पड़ता है हमारे पास एक मिसाल है गुजरात के 2002 के riots की गुजरात Chamber of Commerce and Industry ने उस वक्ट पर कहा था कि गुजरात riots की वजा से 10,000 करोड का नुकसान बिजनस को हुआ Confederation of Indian Industry और Government Sources दोनों ने कहा था कि डेली का 500 करोड का बिजनस का लॉस हो रहा था ये तो 2002 की बात थी आज की तारीक में कितना लॉस हो रहा होगा और दिली जैसे बड़े शेयर में कितना बड़ा लॉस हो रहा होगा वो तो हम खुद समझ सकते हैं Global Peace Index ने अपने पीस के पूरे International Index में 163 कंट्रीज में से इंडिया को 141 नंबर पर रखा था और बताया कि इंडिया में एक साल 2019 में 61 लाग करोड का लॉस हुआ 61 लाग करोड किसे बोलते हैं इस तरह की सारे वाइलिंस की वज़ा से अब आप खुद सोचिए कि जब इस तरह के रायट्स हो रहे हैं तो कितना लॉस हो रहा है यानि हमारी कंट्री अपनी कंट्री की दौलत को वेस्ट कर रही है इस तरह के वाइलिंस पर जाहिर सी बात है जिस कंट्री में इस तरह की हिंसा हो उस कंट्री में आने वाला फौरिन इंवेस्मेंट तो कम होना ही है कई कंट्री अपने नागरिकों को ट्राइवल एडवाइजरी इशू कर चुके हैं कि इंडिया में नहीं जाना है इस तरह की हिंसा की वज़ा से इस वज़ा से तूर्जम पर भी असर पढ़ने वाला है हिंसा करने वाले हिंसा कर रहे हैं उकसाने वाले उकसा रहे हैं पुलीज भी हिंसा होने दे रही है लेकिन ये सब के सब को ये अहसास नहीं हो रहा है कि हमारी country आज की तारीक में एक ऐसी delicate situation में है, एक ऐसी नाजिक situation में है हमारी economy, हमारी अर्थवेवस्ता एक ऐसी situation में है कि थोड़ा सा अगर धक्का गलत तरीके से लग गया तो हमारी country एक बहुत बड़ी economic crisis में गिर सकती है, हम सब खुद देख चुके हैं कि PMC bank किस तरह से collapse हुई, banks खुद एक बहुत ही नाजुक से ratio में है अलग-अलग loan defaults हो चुके हैं, bad debts आ चुके हैं, vodafone वगयरा डूबने की बात हो रही है अब इस situation के अंदर ये सारे riots वगयरा अगर शुरू हो जाए, तो ये बात sure है कि हम एक बहुत बड़ी economic crisis को देख रहे हैं और फिर समझनी की बात ही है कि जब bankें डूबेगी, jobs चुटेंगे, तो सब के सब को इस बात की तकलीफ होने वाली है तो हम सब के लिए जरूरी है, as concerned individuals, हम सब अपने तौर पर क्या कर सकते हैं, हम सब करें, इन riots को रोकने के लिए इसी वज़ा से इस वीडियो में मैं आपके सामने सुझाओ रख रहा हूं कि अमन कमिटी, सब भावना कमिटी, जगा जगा एरिया एरिया में बननी चाहिए हो, strong बननी चाहिए सब लोगों को आकर के मिलना चाहिए, और दो तरह की बननी चाहिए सिलेक्ट स्ट्रॉंग लोगों की और अवाम की भी सब के सब मिलकर अमन कायम करेंगी इस कंट्री में हम सब और हम याद रखेंगे गांदी जी की मिसाल को कि वो खुद अपनी जिंदगी के आखरी वक्त में का वरत रखा कि लोग रायट्स को रोकें एक और मिसाल हमाई पास सुनील गावस करकी है कि जब बॉंबे में रायट्स चल रहे थे वो खुद उतर करके उन्होंने एक फैमिली को रायटर से बचाया था ये अमन कमिटी सद्भावना कमिटी में हर धर्वाले होने चाहिए सारे कंसर्ण्ट इंडियन्स होना चाहिए हमारा इंसानियत का नाता है हमारा एक खून का नाता है और खून तो खून ही होता है चाहिए किसी का भी खून बहे अरे किसी की खून पसीनी की महनत से बनाया हुआ उसका बिजनस उसका घर अगर जला दिया जाए तो ये रोकना हम सब की जम्मेदारी होती है हमारे कंट्री की इमिज पुरी दुनिया में खराब हो रही है और हो सकता है कि आपके धन की इमिज भी लोगों की आँखों में खराब हो रही है जल्म से रोकना तो सब धन सिखाते हैं ना हम सब जाने वाले हैं अपने मालिक के पास हम सारे के सारे लोगों से अपील करते हैं आओ सब मिल कर रुपते हैं पागलपन को हमारे पास एक मिसाल प्रॉफित मुहम्मेद ﷺ की भी है जब मक्का के अंदर तीन साल तक टोटल बॉयकॉट उनका किया गया तब बनु हाश्यम और बनु मुतलिब नाम के दो कबीले जो मुसली नॉन मुसलिम्स के थे उन्होंने मुसलिम्स का टोटल साथ दिया था वो भी खुद उस बॉयकॉट में तीन साल तक साथ में रहे यहां तक है कि बॉयकॉट खतम हो गया अगली बात कि हमें करना क्या है ऐसे वकट पर आपको एक बात याद रखनी है कि आपको अपनी जान अपनी प्रॉपर्टी का डिफेंस तो करना है लेकिन साथ साथ में हिफाज़त करनी एक बहुत बड़े कॉज की जो एंटी CAA प्रोटेस पूरी इंडिया में सारे धन वाले मिलकर कर रहे थे वो प्रोटेस पर आच नहीं आनी चाहिए आपके अंदर एक तरह का गुसा सो लग जाए आप जानते हैं कि जब मस्जिद को जलाया गया मिनार के ओपर जो भगवा जंडा लगाया गया ये चीज को देखकर गुसा आ सकता है किसी को लेकिन आपको वो गुसे को रोकना है क्यों ये कौन लोग है कर रहे हैं आपको पता है ये एक frustrated minority है जो सिफ पुलीस और गवर्मेंट के सपोर्ट से दंगा कर रहे हैं आपको पता है बहुत सारा unemployment चल रहा है किसी unemployed person को थोड़े पैसे मिल जाए दंगा करने के लिए तो बहुत सारे ऐसे लोग है जो बिखते हैं यानि कि बहुत सारे भाड़े के टट्टू है किसी भी धर्म किसी भी कौम के लिए अपने दिल में नफरत मत आने देना मैं अपने मुस्लिम भाईयों से अपील करता हूँ कि अपने दिल में किसी हिंदू के लिए गया तो self defense की इजाज़त तो खुद इंडिया का कानून देता है Indian Penal Court के section 96 में है United Nations के charter का article 51 है कि आपके पास self defense का तो हक है लेकिन जल्म नहीं करना है और किसी भी हाल में आपको अपने दिल में किसी तरह का डर नहीं आने देना है क्योंकि दुनिया और दुनिया की जिन्दगी दुनिया की सारी चीज़ें तो छोड़ के ऐसे भी जाना है हमें खुशी होनी चाहिए कि हम अच्छे काम के लिए सचाई की लिए अच खड़े जुन करने वालों की फोटोग्राफ्स लो वीडियो बनाओ खुद अपने आपको जैसे के एक मीडिया का रिपोर्टर समझो आज मीडिया तक आपकी आवाज कैसे पहुंचे याद रुकिए इस बात को वाट्सैप के जरीए पहुंचाना मुश्किल है लेकिन ट्विटर के जरीए आप इंडियन और इंटेनाशनल मीडिया एक्टिविस्स सब के पास अपनी रिपोर्ट पहुंचा सकते हैं मैं खुद डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इंडियन और इंटेनाशनल मीडिया हॉल्स और कुछ प्रॉमिनेंट एक्टिविस्स का आपको ट्विटर दे रहा हूं और हाला देखते हुए CAA प्रोटेस्स जारी रहना चाहिए किसी एरिया में कुछ वक्त के लिए कभी कम कभी जादा हो सकता है लेकिन ये प्रोटेस्स रुकरी नहीं चाहिए क्योंकि ये चीज़ तो हम सब बरदाश नहीं कर सकते हैं कि करोड़ों लोगों की नागरिकता ले ली जाए उन्हें डिटेंशन सेंटर्स में डाल दिया जाए जो लोगों का इन रायट्स में लॉस हुआ है उनके लिए हर जगा पर एक अच्छा रिली फंड बनना जरूरी है ताकि उनकी जंदगिया नॉर्मल पर वापस आ सके आखिर में एक बात याद र कुल्लमा अवकदू नार लिलहर्बी अत्वाहला जब जब वो जंग की आंग लगाते हैं उपर वाला अल्लाह उन्हें बुझा आ देता है इस वीडियो को जादस जादस शेयर करें हो सकता है कि आप खुद एक बहुत बड़े फसाद को रोकने में जरिया बन जाएं हमारी यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें फेस्बूप पेज को लाइक करें कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपकी क्या ख्याल है असलाम वालेकुम रहमतुल्हीं बरकातु झालेकुम झालेकुमाद का मुझे बहुत शाया है